दॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए, नर्सेश आपकी जान बचाने के लिए आए, और आपने उन्पे पत्तर बरसा दिया, जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है, वह वो हॉस्पिटल से भाग रहा है, भाग के जाओगे कहा, किस और भाग रहे हो, जिंदकी के और भाग अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो चंद लोगों की वज़े से जिनके दिमार्ट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बाद समझता हूँ जिनके पस कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी जानते हो परीवार गुजर जाने से बेतर है कि ये बिना खाए पिये ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग़ा है कि वाकई में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जुड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये विमारी पहली जा रही है अगर आपके अक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के रियाक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके अक्शन देखतें नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को, नर्सिस को और आवाम को करुा वीरिस नहीं होता अतने लोग़ा काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापिससे काम पे लग गगे होते चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खतम हो लिए लेकिन इन चंदोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वरवाब बड़े भाद वरवाब कि इतने बाद वर इतने तकत वरवाब कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उतकी अर्ती उठाओगे इतना जिगर है आप क्यों आप यम्राज और मलकुल मौत बनना चाहते हो और क्यों अपने परिवार के लोगों पे इन लिल्ला है और राम नाम सकते है पड़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते है जिसकी भी दो ही है एक पहलू यह है कि हम सब रहे है दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे है अब भी सैट करो